नमस्कार भक्तों, हर हर महादेव। अमीरी आने से ठीक पहले मिलते हैं ये खास संकेत। जी हाँ मित्रों, जब भी माता लक्ष्मी किसी व्यक्ति के जीवन में आगमन करने वाली होती है तो उसे प्रकृति द्वारा कुछ विशेष संकेत मिलने लगते हैं। हमारे आसपास प्रतिदिन बहुत सी घटनाएं घटित होती रहती है, लेकिन हम उन घटनाओं पर कोई ध्यान नहीं देते हैं। मित्रों, आपको बता दें, धार्मिक मान्यताओं के हिसाब से इनमें से कई घटनाएं हमें शुभ और अशुभ दोनों प्रकार के संकेत देती है। इस जीवन में धनवान कौन नहीं होना चाहता है। धन की देवी लक्ष्मी की कृपा से ही धन की प्राप्ति होती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसे ग्यारह शुभ संकेत मिलते हैं जिससे यह पता चलता है कि आपके घर में महालक्ष्मी जी का आगमन होगा और आपको अपार धन मिलेगा। इसे आप अच्छा समय आने का संकेत भी मान सकते हैं। तो मित्रों, आइए ज्यादा देर ना करते हुए जानते हैं उन कुछ खास संकेतों के बारे में, मगर उससे पहले आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। तो मित्रों, सबसे पहला और आजमाया हुआ संकेत आज हम आपको बताने जा रहे हैं। विश्वास कीजिए, अगर आपके साथ ऐसा हो तो आप सच में मालामाल होने वाले हैं, आपके पास धन आने वाला है। तो क्या है वो पहला संकेत? तो मित्रों, पहला संकेत है कि जब कभी आपके घर के आपके मुख्य दरवाजे के बाहर अगर गाय आकर बैठ जाए तो मान लो अब आपके जीवन में धन से जुड़ी समस्या खत्म होने वाली है और आप जल्द ही अमीर होने वाले हैं। तब अगर आपके घर रोज अगर गाय माता आकर बैठ जाए तो आपको क्या करना है, उनको रोटी जरूर खिलानी है, उनको भूखा नहीं जाने देना है। तो ये तो हुआ पहला संकेत। अब बात करें दूसरे संकेत के बारे में। तो मित्रों, दूसरा संकेत है अचानक से आपके घर में काले रंग की चिंटियां आकर वर्तुल बनाकर कुछ खाने लगे तो समझ लेना कि आपके घर में महालक्ष्मी जी का आगमन होने वाला और आपको अपार धन मिलने वाला है। ऐसे में उन चिंटियों को नमस्कार करें और उन्हें शक्कर मिला आटा खिलाएं, ऐसा जरूर करें। माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर जरूर होगी। अब बात करें तीसरे संकेत के बारे में। तो मित्रों, तीसरा संकेत कहता है यदि आपके घर में कोई चिड़िया आकर घोंसला बना ले तो यह बहुत ही शुभ संकेत माना गया है। आप मान लें कि अब आपके घर में महालक्ष्मी का आगमन होने वाला है और आप जल्द ही मालामाल होने वाले हैं। अब जल्दी से बात कर ले चौथे संकेत के बारे में। तो मित्रों, चौथा संकेत है घर में यदि अचानक तीन छिपकलियां एक ही स्थान पर दिखाई दें तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। यह महालक्ष्मी जी के आगमन का संकेत है। यह भी कहते हैं कि यदि छिपकलियां एक दूसरे का पीछा करती हुई दिखाई दें तो यह घर की उन्नति का संकेत है।
दीपावली के दिन तुलसी के पौधे में छिपकली का दिखाई देना तो अत्यंत ही शुभ माना जाता है। यह अपार धन मिलने का संकेत है। तो मित्रों, आप ये भी ध्यान रखें कि अगर दिवाली के दिन आपको घर में कहीं भी अगर छिपकली दिख जाए तो उसे जरूर नमस्कार करें, क्योंकि दिवाली के दिन मुश्किल से ही किसी के घर में छिपकली दिखाई देती है। आप आजमा करके देख लेना। अब बात करें अगले संकेत के बारे में तो मित्रों, अगला संकेत कहता है, यदि आपकी दाहिनी हथेली में लगातार खुजली हो रही है तो यह भी धन प्राप्ति का शुभ संकेत है। ये बात तो आपने बचपन से ही सुनी होगी, मगर ये सच में सही होता है। पुरुष के दाहिने हाथ में और स्त्रियों के बाहिने हाथ में खुजली होना धन के आने का संकेत होता है। अब बात कर ले अगले संकेत के बारे में तो मित्रों, अगला संकेत कहता है, यदि सपने में झाड़ू, उल्लू, गड़ा, बंसी, हाथी, नेवला, शंख, छिपकली, तारा, सांप, गुलाब आदि दिखाई दे तो यह धन प्राप्ति का संकेत है। जी हाँ मित्रों, क्योंकि ये सभी चीजें माता लक्ष्मी से जुड़ी हुई होती है, इसलिए ये भी धन प्राप्ति का संकेत होता है। अब बात कर लें अगले संकेत के बारे में तो मित्रों, अगला संकेत सातवां है जो कहता है, ऐसा कहा जाता है कि सुबह उठते ही शंख की आवाज सुनाई दें और साथ में ही शाम को भी सुनाई दे तो यह महालक्ष्मी के आगमन का संकेत है। तो इस बात का भी आप विशेष ध्यान रखें। अब जल्दी से अगले संकेत के बारे में भी जान लेते हैं। अगला संकेत कहता है मित्रों, यदि आपको घर से बाहर जाते ही गन्ना दिखाई दो तो यह भी धन प्राप्ति का संकेत है। जी हाँ मित्रों, अगर आप किसी काम से घर से बाहर जा रहे हैं और अचानक से आपको गन्ना दिख जाए तो ये भी धन की प्राप्ति का संकेत होता है। अगला संकेत, मां लक्ष्मी का वाहन उल्लू आपको अपने घर के बाहर बहुत दिन से दिखाई दे रहा हो तो मान लीजिए कि आपके घर पर महालक्ष्मी का आगमन होने वाला है और आपको जल्द ही अपार धन की प्राप्ति होगी। अब बात कर ले दसवें संकेत के बारे में तो मित्रों, दसवां संकेत है, यदि आप किसी काम से कहीं बाहर जा रहे हो और रास्ते में कोई कुत्ता अपने मुंह में खाने वाली कोई शाकाहारी चीज या रोटी लाता हुआ दिखाई देता है तो यह इस बात की ओर संकेत करता है कि आपको कहीं से धन लाभ होने वाला है। और आखिरी संकेत है मित्रों, यदि आपको सुबह सुबह घर से बाहर निकलते ही कोई झाड़ू लगाता कोई दिखाई दे और ऐसा लगातार कई दिनों तक चलता रहे तो समझ ले कि आप बहुत जल्द धनवान बनने वाले हैं। तो अगर इनमें से कोई संकेत आपके साथ हो रहा है तो हो जाइए खुश, आपके ऊपर माता लक्ष्मी की कृपा होने वाली है, आप जल्द ही धनवान बन सकते हैं। और अगर सच में आपके साथ ऐसा कुछ हुआ तो हमें कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद। हर हर महादेव।